हड़ हड़ माहादेव chodzi नियोटिप्स ने हैक tinc sasath आगयy sommes फ्रेंस नियोटिप्स ने हैक킨 साथ इस तरीके से अफ्रीजर में साड़े विंदी रख देखे कमाल ही कमाल हो जाएगा बचके बचकेदेट होगा आप सोची भी नहीं होगई कि इतना मार्ड बचकत हो सकता ह पहलह टिप्स तो इस तरीके से ढ्हकन कुकर की डगकन से लेकर है तो फ्रीज्ट यह ढक armpi तो पहुंते हैं कि यूज करते नए सब्सक्रणा और से और स्पीं निकलना अश्टार गोजाता है और और हाँ फ्रेंस आप हमसे जुछे विराना चाहते हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइग करें और सेर भी कर दें ठीके यहां भी कि लेना है सरसो के तिल कुछ भी नहीं करना है सर सो का तिल लेना है और चारो तरफ से हमें लगा देना है तो इस कूकर के ढखन में क्या प्रोब्लम है जिसके चीती के साथ साच पानी भी निकलने आज प्रोगने जाता है और फिर सीटी तो स्यह से देता नहीं है और p fiance साइड साइड जो है ना वो सबसे यह जो है कुकर भावा जिसे निकलता है अंदर से तो सीडी नहीं मारता है बहुत टाइम लग जाता है कोई चीज बनाने में तो बस कुछ नहीं करना है सिर्फ सरसो का तेल लेना है और कोई चीज नहीं सरसो का तेल लेने के बाद हमें जो है कुकर में जो उबाल आता है पानी बाहर आता है वो सब कुछ भी नहीं आएगा और बहुत अच्छे से हमारे कुकर जो है वो सीधी देना अश्टार्ड कर देगा तो फ्रेंस आई होब आप लोग को ये टीप से पसंद आया होगा और जरूर बताना फ्रेंस कि आप मेरे वीड हो पिर सिमपल और डेजाइन वाले बिंदी वह खो तो अभी जैसे इतना सारा गर्मी हो रहा है और पिर पसीना ही पसीना है कितनों अच्छा बीनदी कि ओना हम क्वाए टी अच्छे कॉयलेटी बिनों चिपका लेते हैं तो अक्सरम सर्प जो माथे पर पसीना होता है उसके बज़े से क्या होता है ना कि इस तरीके से जो है हमारे बिंदी वो निकल जाता है हाथ उस पर पड़ा नहीं कि वो निकल गया हलके से ही तो यह बहुत ही प्रोलम ऐसा होता है बिंदी चिपकाते हर जाता है और फिर बिंदी बिना तो टीप से देखती हूँ बहुत ही कमाल का टीप से तो देखे फ्रेंस इस तरीके से फ्रीजर जो है हमारे फ्रीजर फ्रीजर जो है इसमें हमें क्या करना है इस तरीके से जीतनी भी हमारे साड़े बिंदी हो डब्बे में हो या फिर इस तरीके से पत्ते में हो तो हम क्या इस तरीके से फ्रीज में रख देंगे तो इस से क्या होगा कि यह हमारे बिंदी जो है बहुत ही अच्छे से 5-10 मिनट के लिए हमें इसे छोड़ देना है उसके बाद फिर इसको निकाल लेना है इस से क्या होगा ना हमारा यह बिंदी जो है यह बहुत ठंडा हो गया है इससे रह जाएगा फिर भी ये निकलेगा नहीं जब तक कि आप निकालेंगे नहीं, तो friends आफ फ्रीजर में नहीं रखना चाते हैं, तो सिर्फ आफ फ्रीज में भी रख सकते हैं, तो मुझे यहाँ जल्दी का काम था, इसलिए हम फ्रीजर में रखें नहीं, तो आप बिंदी का प फ्रीज नहीं होता है उनके लिए एक टिप्स है अपर्लास हुआ अंपर हम पाने लीक पर हें देला बेंवादाЗ थाझ के प्रेसे चीछ को लोकी तो गहरे का पानी है वो इस तरीके से चिपका देंगे उसकी बाद घरे का पानी इसमें डाल देंगे तो इस से क्या होगा ना कि जब हमें चिपकाना हो तो यहां से भी लेकर हम चिपका सकते हैं तो फ्रेंज यह दो टिप्स था इसमें कौन अच्छा लगा जरूर कोमेंट्स बॉक्स में आप पताईएगा ठीक है ना तो चलिए फ्रेंज अगला टिप्स देख लेती हूं क्या है तो निव हैक्स निव टिप्स लेकर आती रहती हूं इसी तरीके से देखी फ्रेंज मेडिन असय लेकर है जैसे कि अक्सर बच्चे हो यह बड़े हो इस तरीके से हम दबाई लेकर आते ही हैं और क्या होता है जैसे सर्दी खासी जुका मुझे से वो खाड भी आ गया है तो इस तरीके से हर घड में दबाई होता ही है तो आज हम कुछ टीप्स आप लोग के साथ सेयर करना चाहती हूं जो कि बहुत ही कामका है तो देखे फ्रींस अक्सर क्या जैसे कि इधर आगे से ही आपको दबाई निकालना है जहां पर डेट लिखा हुआ रहता है ओहां लाश्ट में निकालना है ठीके आप सुरू करें आगे से इस तरीके से देट भी रहेगा और आप अच्छे से दबाई भी ले सकेंगे फिर कलत फैमी नहीं होगा और यहां इस तरीके से गलाज से लेकर हैं तो अक्सर गढ़मी का चुट्टी हो गया है बच्चे घर पे रहते हैं और फिर इतना सारा गढ़मी पर रहा है तो बच्चे तो अक्सर गंटो भी नहीं लगता है और दो-तीन गिलास जमा कर देतेएं पानी पीने में तो फ्रीस इससे बचन उहां पे क्या करना है जिसे कि हमारे घर में दो बच्चे हैं तो फिर हम इहां पे इस तरीके से उसका नाम का पहला अच्छर हम इस तरीके से गलास में लिख देंगे इससे क्या होगा बच्चे देखेंगे तो वो भी खुश हो जाएंगे क्या मेरा ये गलास है और वो जब ही पानी पीएंगे तो इस तरीके से अपने नाम का जो उसका अगला अच्छर है तो वो ही वह गलास लेकर वारवर पानी पीएंगे इससे आपका काम है वो कम हो जाएगा और फिर ऐसा होता है कीचन में कि हम लोग जैसे इस तरीके से बहुत सारे गलास होते हैं फिर गेश्ट आ जाते हैं उनको पानी पीने देते हैं तो फिर मुझे अच्छा नहीं लगता है की उसी गलास में हम फिर से पानी पीएं तो इस तरीके से हम गलास में चीना लगा दें और फिर अपना जो मेरा ग्लास से हम जो यूज करते हैं तो आसानी से हम पाचांज भी सकते हैं और फिर यूज भी कर सकते हैं I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आओगा Like, Subscribe, Share, जरू करना फ्रेंज